हालो फ्रेंद्स कैसे हो सब वोग फूली शुब बहुत अच्छे हो वेलकम डौर चैनल बॉली स्टैल आज मैं आप लोग के साथ हो मिड़ विंटर सेरम कैसे बनाते हैं ? sounds शयर को कैसे कि', क्या क्षायवन है? आज बाल जो क्या up के साथ शेर करओंगी और आज पर दधाओं शयरा का दिखाऊंगी उसके लिए बस दूड ऐन्मल्ख चाहिए ऐलविरा जय वजाओ और आपको का बाले Crispy Hunt C Built आप cold pressed coconut oil या almond oil भी यूज़ कर सकते हो, मैं olive oil यूज़ कर रही हूँ और ये जो serum मैं आज आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, ये male, female बच्चे कोई भी यूज़ कर सकते हैं, winter के लिए तो बहुत ही अच्छे, बहुत long time तक हमारे body को, हमारे face को hydrate रखते हैं, moisturizerism प्रोवा कर रही हो, आप चाहते हो तो normal aloe vera जिल कोई भी brand की यूज़ कर सकते हो, और अगर आपके घर पे aloe vera है, तो उसके भी आप pulp यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं recommend नहीं करूंगे, क्योंकि किसी को allergic हो जाते है raw aloe vera से, और ये भी जो मैं serum आज आप लोग के साथ शेयर कर रही तो चलिए, अभी इसको बनाते है, मैंने ये olive oil और ये aloe vera gel, दोनों को मैंने ये कर्टूरी पे ले लिये है, इसको बहुत अच्छे से आपको ऐसा mix करना है, ये देखिए, फर्स डे पे आप थोड़ा सा कम quantity में बनाईए, आप पैस्टिस कीजिए पहले, उसके बाद अपलाई कीजिए, आपको इतने अच्छे results मिलेगा, कि आप दूसरे दिन बना के आप स्टोर करेंगे, इसको आप ज़रूर फ्रिज में स्टोर कीजिए, अभी आप पूछेंगे कि दीदी विंटर में ऐसे बहुत ठटा रहता है तो फ्रिज में उसको स्टोर करेंगे, तो बाहर निकालने के बाद यूज करेंगे बहुत प्रॉब्लम होते हैं, ठंडा लग जाते हैं, तो इसके भी solution में ये बता सकते हूं, आप फ्रिज में रख अब सिर्फ ओयल बेस्ट रहता है, तो मैं बोल सकती थी, कि नहीं आप बाहर ही रखेंगे, क्योंकि अलवरा जल बेस्ट है, तो इसके लिए मैं बोल रही हूं, कि आप फ्रिज में रख दीजिए, अभी मैं इसको आपको अपलाई करके दिखाऊंगे, अब खूद देखिए, मेरे फेस से भी ज्यादा ग्लू कर रही है सरम, उने ररे विंटर के लिए हैं, अपके स्कीन को बहुत ज्यादा रखेंगे और इसके साथ-साथ, तो भी रिमॉब करने हैं, और जोपम करने ही तो जाएлек अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेर्ड कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे बाय, टिक क्या है